हेलो फ्रेंट्स आइम से वर्द मांड़ा का फ्राम इंस्टिट्यूट आज इस वीडियो में सर जितने भी स्टूडेंट है जो में एक्जैम्स देने वाले हैं या उसके आगे के एक्जैम्स उनके लिए सर जीएस्टी का केस सेनारियो जो बॉस पॉर्टल में डला हुए उस सर इस से पहले मैंने तेन के सिनारियो सॉल कर करके डाल दिये जीएस्टी के और चौथा फिल्ग सेविल सॉल करेंगा सब लोauen करते हैं आप पड़ा इसको लाइक कर दो और फ्रेंड को भी शेयर करना चलो जिए कर केस सेरियो पढ़ने का तरीका मैंने पहले भी सिखाया हर बार सिखा रहा हूं हर वीडियो में सिखाता हूं सर पहले पन क्या पढ़ेंगे कोश्टन पढ़ेंगे सर आप सी क्या बोले टेक चंचल should be applied for revocation of cancellation of registration certificate in case no extension is granted यह पढ़के हैं सर आपके पस 30 days का time period होता है डेट हमें देखना पड़ेगा सर ठीक है डेट हमें देखना पड़ेगा कोश्टन में आगे देखो determine which of the following services provided by चंचल and our hospital is exempt बताना है कौन सी services exempt है अगले देखो which of the statement is correct वो में देखना पड़ेगा सर ठीक है maximum time limit permissible for rectification of error committed in the monthly return of June यह बड़ा easy simple सा question है इसका answer हम case scenario ना भी पड़े तो भी देढ़ेंगे सर सब student को पता है सर next year के 31st October last date है एक गलती student यहां पर क्या करता है यहां पर कोई भी student हो सकता है 30 November select कर ले अब लगे सर 30 November क्यों select कर सकता है क्योंकि होता है credit की last date 30 November of the next financial year होती है तो student को कई पर क्या लगता है हर जगा 30 November भी है नहीं सर रिटर्न के लिए आज भी अगर rectification करना है तो उसके लिए last date 31st October है छोटी सी बात है गलती होने के scope है इसके मैंने आपको बता दिया बाकी उपर पढ़ते हैं और चीरे देखते जाते हैं यह कोश्चन का अंसर तो यहीं से पता चल जाता है सर्थ इसके बाद बाकी का तो पढ़ना पढ़ेगा देखो क्या चंचल is a doctor registered person under GST having inpatient facility, inpatient मतलब hospital के अंदर वाले, in our hospital, she availed interior decoration services from her spouse without any consideration being paid, sir spouse से बिना consideration के interior decoration के services लिये, very nice, sir यह चेक कर रहे है, कितने student को schedule बान याद है कि नहीं, she also availed IT related services from her sister-in-law without any consideration, sir sister-in-law related person में नहीं आती, related person की definition आपको पता होना चीन, both services for the purpose of her profession, चलो, दोनों services for profession था, तो यह spouse वाला तो schedule 1 में cover हो जाएगा, और deemed supply माल लेंगे, पर sir sister-in-law वाला है, वो deemed supply नहीं माने जाएगा, क्योंकि sister-in-law related में cover नहीं होती है, इसे लिए sir उसको supply नहीं माना जाएगा, for the purpose of business लिखा है, बच कर, exam में अगर change कर देना, business हटा दिया ना sir, तो यह spouse वाला है, यह भी taxable नहीं होगा, थोड़ा ध्यान रखने वाली बात है sir, अच्छी बात है, इस से related question में यह नीचे हो, देखो, which of the following is the correct statement as per the provision of CDST 2017, services availed from our spouse is a deemed supply, यह सही है, तो sir अमारे statement first or fourth सही है, समझ आया, आगे बढ़ते हैं, किस scenario आगे बढ़ते हैं, चंचल प्रोवाइड ट्रीप्मेंट अवरियस इन रहॉस्पिटल, अपार्ट रॉम्ट रॉम्ट प्रोवाइड अप्रोइश इन रहॉस्पिटल, प्लास्टिक सर्जरी तो एनांस दा ब्यूटी अव्टी बहुत सारे लोग यह वाला पॉइंट है, जिस पर कंक्यूज हो सकते हैं, सर क्यों भई, रेंटिंग को हमने कब छोड़ा सर, जीवन में ही छोड़ा रेंटिंग को, हम भी कमर्शल परपस के लिए, सर रेंटिंग कमर्शल परपस के लिए हमेशा से टेक्सिबल थी, ठीक है एंबुलेंस सर्विसेज जो है, सर रेंटिंग यह टेक्सिबल है, एक और बजगी सर उपर पढ़ना पड़ेगा, और कंसल्टेंसी सर्विसेज भी कुछ होगी, शी और कंसल्टेंटिंट इन अधर हॉस्पिटल और सी पॉट्टी लाक एस कंसल्टेंसी पीस फ्रॉम द परदाती ना, वो टेक्स बड़ती है, बागी तो नॉमली एक्जेंट सर्व आपसे एक्जेंट उचा था ये भी एक्जेंट सर्व तो हमारी कौन कौन सी एक्जेंट रिजाएगी, और कहां गया, यह ऑप्शन, सेकंड और फॉर्थ समझाया है सिंपल तरीका सिखारों के स सेनरियो करने का इतने आसान तरीकी से बतारों सर जान देते हो ऐसे ही हो जाएगा उसके बाद आगे देखो फदर शी ऑलसर प्रोवाइडेट केंटीन फैसिलिटी एं डिसी 55,000 फ्रॉम इंपेशेंट सर इंपेशेंट एक्जेंट थी केंटीन सर्विसेज थर्टी फैसेंट होता है जो एड्मिटेड नहीं है एं 25,000 फ्रॉम विजिटर पॉर्द सेंपेसिलिटी कुछ लोग देखने आरे पेशेंट को उनको भी केंटीन फैसिलिटी गई दी गई तो वह टेक्सिबल सर एक कोशन था सर देखों कंप्यूट थैक्सिबल वालियो सप्लाय ओफ केंटी सविसेज प्रोवाइड बाय चंचल तो सर दो ही तो टेक्सिबल है एक 35 एक 25 दोनों को मिला है तो कितना हो गया 60,000 60,000 टेक्सिबल आ गया हो एक कुशन और बच्छा है शी पाई जी एस्ट्र 3B पॉर्द मन्त जून बिच समयर शी पाइल देन पॉर्द पॉर्द सेट पान स्विसेज पाईत हैं चया तो तो समयर अब बसूना हो खो फॉर्द देन अब युथ पॉर्द सेंगें जब शाइता इस्टर 1 मिला कर दियो शेख्ञा हो जून कर थियो सका रिच्छा है विंचल सवत्य ऑग अगुषर पॉर्द सेंग ठीत देन अगेंगेंगे रेगें ज जब से order served अगस्ट, अगस्ट में 31 देश दो तो 31-5 आट दीए तो कितने होगा 26 पलस 26 देश हो गया प्लस पर अगस्ट हो गया कि सप्टेम्बर में सप्टेम्बर में 4 देश देख ना सर तोटल समाजे रहो ना सब अगस्ट में 26 देश बचे प्लस सेप्टेंबर के चार्ट तो हो गए सर 4th सेप्टेंबर हमारी डेट आगई साथ समझ आया सिंपल इजी कोश्चन था सर यह आपके इस के सेनरियों के पुरे अंसर बता दिया मैंने आपको सॉल करके इसके बाद आगे और भी केस सेनरियों जिसको सॉल करेंगे सर लाइक करना प्रेंट्स को शेर करना बहुत काम की चीज़ें सरी सब चोड़ी चोड़ी चीज़ें ज्यान से सुनके एक्जाम में याद रहती है बहुत काम आती है इक्जाम में ठीक है चाल थैंक्यू प्रेंट्स